नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
सम्मेद शिखर विवाद, Jharkhand cm Hemant ने केंद्र को लिखा पत्र। Jharkhand के गिरिडीह में सम्मेद शिखर को पर्यटक स्थल घोषित किए जाने के बाद विवाद को लेकर cm Hemant सोरेन ने केंद्रीय वन एवं पर्यावरण मंत्री भूपेंद्र यादव को पत्र लिखा। पत्र में उन्होंने जैन अनुयायियों द्वारा प्राप्त आवेदनों के अनुसार पारसनाथ स्थित सम्मेद शिखर की शुचिता बनाए रखने के लिए केंद्र सरकार के संबंधित अधिसूचना के संदर्भ में समुचित निर्णय लेने का आग्रह किया। केंद्रीय वन मंत्री जी को पत्र लिख जैन अनुयायियों द्वारा प्राप्त आवेदनों के अनुसार पारसनाथ स्थित सम्मेद शिखर की शुचिता बनाए रखने हेतु पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय, भारत सरकार के संबंधित अधिसूचना के संदर्भ में समुचित निर्णय लेने हेतु आग्रह किया है। वहीं इससे पहले बुधवार को राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने जैन समाज के तीर्थ स्थल श्री सम्मेद शिखर जी के बारे में समाज की मांग को लेकर बुधवार को Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से फोन पर बात की। Jharkhand में कोहरे से फिलहाल राहत नहीं मिलेगी। हालांकि सुबह में कोहरा लगेगा, लेकिन बाद में आसमान साफ होने पर कोहरे से कुछ हद तक राहत मिलेगी। वहीं राज्य के उत्तर पश्चिमी क्षेत्र में हल्की बूंदाबांदी होने का भी अनुमान है। कोहरे के कारण ठंड बढ़ने की संभावना है। इस कारण लोगों से सतर्क रहने की अपील की गई है। दूसरी ओर कई ट्रेन भी रद्द हुए हैं। बता दें, मौसम केंद्र के वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने बताया है कि बादल आने और पूर्वैया हवा चलने के कारण बंगाल की खाड़ी से नमी Jharkhand की ओर आ रही थी। इन कारणों के कारण सुबह में घना कोहरा देखने को मिला। उन्होंने कहा है कि राज्य में आगामी 15 जनवरी 2023 तक कोहरे की स्थिति बनी रहेगी। उन्होंने कहा है कि सुबह में कोहरे मिलेगी, लेकिन बाद में आसमान साफ होने पर कोहरे से राहत मिलेगी। Jharkhand में पाँच लाख चालीस हज़ार से अधिक बने नए वोटर। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के रवि कुमार ने कहा है कि Jharkhand में अब मतदाताओं की कुल संख्या दो करोड़ पैंतालीस लाख उनतीस हज़ार आठ सौ इकतालीस हो गई है। नौ नवंबर 2022 से 8 दिसंबर 2022 तक चले विशेष संक्षिप्त पुनरीक्षण कार्यक्रम 2023 के तहत वोटरों की संख्या में कुल 2.1 प्रतिशत की वृद्धि दर्ज की गई। पिछले प्रारूप प्रकाशन के समय राज्य में मतदाताओं की कुल संख्या दो करोड़ उनचालीस लाख नवासी हज़ार चार सौ इक्यासी थी। विशेष संक्षिप्त पुनरीक्षण कार्यक्रम के तहत राज्य भर में चले विशेष ड्राइव में कुल पाँच लाख चालीस हज़ार तीन सौ साठ नए मतदाता बने। इनमें करीब छियानवे पॉइंट दो आठ प्रतिशत आवेदन ऑनलाइन प्राप्त हुए। उन्होंने कहा है कि जनवरी के अंत तक इन नए मतदाताओं को नया वोटर कार्ड उपलब्ध करा दिया जाएगा। वे गुरुवार को धुर्वा के सेक्टर दो स्थित निर्वाचन सदन सभागार में पत्रकार को संबोधित कर रहे थे।
Jharkhand में कड़ाके की ठंड में ठिठुरते हुए नन्हे मुन्ने पहुँच रहे आंगनवाड़ी केंद्र। Jharkhand में सरकार ने पहली से पाँचवीं कक्षा तक के सभी स्कूलों को बंद कर दिया है, लेकिन लगातार बढ़ रही ठंड के बीच आंगनवाड़ी केंद्र में अब भी बच्चे आ रहे हैं पढ़ने के लिए। यहाँ अभी भी पठन पाठन बंद नहीं हुआ है। बता दें, हजारीबाग जिले के बड़कागांव प्रखंड में एक जनवरी से पाँच जनवरी तक कड़ाके की ठंड पड़ी। वहीं गुरुवार को बड़कागांव का न्यूनतम तापमान पाँच डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। इस कड़कड़ाती ठंड में बड़कागांव प्रखंड के एक सौ सत्तावन आंगनबाड़ी केंद्रों में बच्चे अभी भी ठिठुरते हुए आ रहे हैं। आंगनबाड़ी केंद्र के बंद नहीं होने से अभिभावकों की चिंता बढ़ गई है। ठंड के असर से बच्चों को सर्दी लगने की चिंता माता पिता को रहती है। वहीं छोटे बच्चों को सर्दी लगने पर निमोनिया होने का भी खतरा बढ़ जाता है। एसीबी की टीम ने रामगढ़ महिला थाना प्रभारी को दस हजार रुपया घूस लेते किया गिरफ्तार। भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो ने रामगढ़ महिला थाना प्रभारी मेंजारी बिरुआ को दस हजार रुपये घूस लेते रंगे हाथे धर दबोचा है। महिला थाना प्रभारी पर एक केस के मामले में घूस लेने का आरोप है। शिकायतकर्ता द्वारा एसीबी हजारीबाग के अधिकारियों को इसकी शिकायत की गई। इस शिकायत के आधार पर एसीबी ने महिला थाना प्रभारी को गिरफ्तार किया। गिरफ्तार करने के बाद एसीबी की टीम उन्हें लेकर हजारीबाग ले गई। बताया गया है कि एक केस के मामले में रामगढ़ महिला थाना प्रभारी ने दस हजार रुपये घूस की मांग की थी। शिकायतकर्ता ने इसकी शिकायत एसीबी हजारीबाग से की। शिकायत मिलते ही एसीबी की टीम पहले मामले की जांच की। शिकायत सही पाए जाने के बाद एक योजना के आधार पर रामगढ़ महिला थाना प्रभारी को गिरफ्तारी की गई। जमशेदपुर में स्टील और लोहे से बन रहा सौ बेड का अस्पताल। पूर्वी सिंहभूम जिला अंतर्गत जमशेदपुर के खास महल स्थित सदर अस्पताल परिसर में सौ बेड का फील्ड फैब्रिकेटेड हॉस्पिटल बनाया जा रहा है। इसकी छः सौ अड़तीस पॉइंट नौ लाख की प्रशासनिक स्वीकृति मिली है। इस अस्पताल को स्टील और लोहे से बनाया जा रहा है। इसका उपयोग महामारी या किसी इमरजेंसी के लिए किया जाएगा। नेशनल हेल्थ मिशन के तहत Jharkhand राज्य भवन निर्माण निगम Ranchi द्वारा इसका निर्माण हाईटेक कंस्ट्रक्शन द्वारा किया जा रहा है। बताया जाता है कि सात नवंबर 2022 को बिष्टुपुर स्थित गोपाल मैदान में आयोजित आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन द्वारा इस अस्पताल का शिलान्यास किया गया था। यह अस्पताल अत्याधुनिक सुविधाओं से लैस होगा ताकि किसी प्रकार की महामारी में इसका उपयोग किया जा सके। Jharkhand को जल्द मिलेगा नया डीजीपी, तीन आईपीएस के नाम पर मुहर। Jharkhand का नया डीजीपी कौन होगा, इस पर अब स्थिति स्पष्ट हो गई है। गुरुवार को नई दिल्ली में संघ लोक सेवा आयोग बोर्ड की बैठक में तीन आईपीएस अधिकारियों के नामों का चयन हो गया है। इनमें उन्नीस सौ नवासी बैच के दो आईपीएस अधिकारी अजय भटनागर और अजय कुमार सिंह के अलावा उन्नीस सौ नब्बे बैच के आईपीएस अधिकारी अनिल पलटा के नाम चयन किया गया। अब गेंद राज्य सरकार के पाले में है। राज्य सरकार इन्हीं तीनों में से किसी एक को राज्य का नया डीजीपी बनाने पर विचार करेगी। बता दें, राज्य सरकार ने यूपीएससी बोर्ड को नौ आईपीएस अधिकारियों का नाम भेजी थी। इनमें सबसे आगे उन्नीस सौ अट्ठासी बैच के आईपीएस अधिकारी एस एन प्रधान का नाम था।
समेद शिखर को पर्यटन की जगह तीर्थ स्थल घोषित करने को लेकर मौन जुलूस। विश्व प्रसिद्ध तीर्थ स्थल पारसनाथ मधुबन को पर्यटन क्षेत्र के बजाय तीर्थ क्षेत्र घोषित करने और सरकारी दस्तावेज से पर्यटन क्षेत्र हटाने की मांग को लेकर गुरुवार दोपहर सकल जैन समाज ने गिरिडीह शहर में जबरदस्त प्रदर्शन किया। शहर में मौन जुलूस निकालने के बाद समाज के सभी लोग उपायुक्त कार्यालय वाहन से पहुंचे और उन्हें मांगों का ज्ञापन सौंपा। प्रदर्शन में अन्य समाज के प्रतिनिधि भी शामिल हुए। बता दें, प्रदर्शन से पहले स्थानीय गांधी चौक के पास जैन धर्मशाला के सामने जैन समाज के सभी लोग जुटे। मारवाड़ी, सिख समेत समाज के प्रतिनिधि भी मौजूद थे। Ranchi पुलिस ने हथियार के साथ ग्यारह उग्रवादियों को किया गिरफ्तार। गुरुवार को Ranchi पुलिस को दो बड़ी सफलता मिली है। पहले तो पुलिस ने चार उग्रवादियों को धर दबोचा, उसके बाद किसी बड़ी घटना को अंजाम देने जा रहे सात अपराधियों को भी हथियार के साथ गिरफ्तार किया गया। बता दें, गुरुवार का दिन Ranchi पुलिस के लिए सफलता भरा रहा। एक तरफ जहां पुलिस ने उग्रवादी संगठन पीएलएफआई के नाम पर लेवी मांगने वाले चार उग्रवादियों को गिरफ्तार किया, वहीं राजधानी में किसी बड़ी आपराधिक वारदात को अंजाम देने से पहले ही पुलिस ने सात अपराधियों को हथियार के साथ दबोच लिया है। Ranchi पुलिस को पहली सफलता उस वक्त हाथ लगी जब बेड़ो थाना क्षेत्र के रहने वाले एक बड़े कारोबारी से 10 लाख रुपए की रंगदारी मांगने वाले चार पीएलएफआई उग्रवादी पकड़े गए। सीएम के पत्र के बाद पारसनाथ पर नशीले पदार्थ और लाउडस्पीकर बैन। जैन धर्मावलंबियों के सबसे पवित्र स्थल समेत शिखर को लेकर चल रहे विवाद पर केंद्र सरकार ने आदेश जारी कर कहा है कि पारसनाथ पर्वत क्षेत्र में शराब, ड्रग और अन्य नशीले पदार्थों के साथ ही तेज गीत और लाउडस्पीकर का उपयोग बंद रहेगा। केंद्र सरकार के इस आदेश के बाद जैन धर्म के लोगों के चल रहे विरोध के बंद होने की उम्मीद है। बता दें, जैन धर्मावलंबियों का सबसे पवित्र स्थल समेत शिखर राजनीति का अखाड़ा बनता जा रहा है। केंद्र और राज्य सरकार के बीच खुद को जैन हितैषी साबित करने की होड़ मच गई है, लेकिन सच तो यह है कि इसकी आड़ में राजनीति रोटी सेकी जा रही है। दरअसल जैन धर्मावलंबियों की मांग है कि समेत शिखर जी को पर्यटन स्थल की श्रेणी से हटाकर तीर्थ स्थल की श्रेणी में डाला जाए। Jharkhand में कोर्ट फीस वृद्धि का विवाद गहराया। Jharkhand में कोर्ट फीस में बढ़ोतरी को लेकर बवाल मचा हुआ है। इसे लेकर बार काउंसिल और सरकार के बीच ठन गई है। हालांकि सीएम ने समस्या के समाधान के लिए उन्हें बुलाया है, लेकिन काउंसिल ने उसमें नहीं जाने का फैसला लिया। बता दें, Jharkhand में कोर्ट फीस में वृद्धि के राज्य सरकार के फैसले के खिलाफ राज्य भर के अधिवक्ता आंदोलित हैं। इस फैसले पर विवाद इस कदर बढ़ता गया है कि राज्य में बार काउंसिल और स्टेट गवर्नमेंट एक दूसरे के आमने सामने हैं। बार काउंसिल ने ऐलान किया है कि सरकार के फैसले के खिलाफ राज्य के पैंतीस हजार से भी अधिक अधिवक्ता छः और सात जनवरी को अदालती कार्यवाही का बहिष्कार करेंगे। वहीं दूसरी तरफ मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने इस मुद्दे पर आगामी सात जनवरी को राज्य भर के अधिवक्ता प्रतिनिधियों के साथ संवाद के लिए बैठक बुलाई। बार काउंसिल ने अधिवक्ताओं से सीएम के संवाद कार्यक्रम में भाग नहीं लेने की अपील की। गुरुवार को Jharkhand स्टेट बार काउंसिल के अध्यक्ष राजेंद्र कृष्ण और एडवोकेट जनरल राजीव रंजन ने अलग अलग प्रेस कॉन्फ्रेंस कर इस मुद्दे पर अपना अपना स्टैंड रखा है।
Jharkhand की मिट्टी बीमार, इलाज के लिए खरीदी गई मशीन हुई कबाड़। Jharkhand की मिट्टी खेती की अनुरूप नहीं मानी जाती है, कहीं इसमें बहुत से तत्वों की कमी है तो कहीं अधिकता भी है। इसी को ध्यान में रखते हुए 2014 में भाजपा सरकार ने सॉइल हेल्थ कार्ड योजना शुरू की थी। इसके तहत मिट्टी की जांच के बाद उसकी कमियों को दूर कर ज़्यादा फसल उगाई जा सकता था। इसके तहत करोड़ों की मशीनें खरीदी गई थी, जो Hemant सरकार की तरफ से योजना के लिए राशि निर्गत नहीं होने पर कबाड़ बन गई। बता दें, साल 2014 में जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में एनडीए की सरकार बनी थी तो उस समय पीएम मोदी ने किसानों की खुशहाली के लिए जिन चीज़ों पर विशेष ध्यान दिया था उसमें से एक था सॉइल हेल्थ कार्ड योजना। इस योजना के तहत किसानों को खेतों की मिट्टी की जांच कर यह पता लगाया जा सकता था कि जिस मिट्टी में किसान फसल उगाता है उस खेत की मिट्टी की तासीर कैसी है, उस मिट्टी में किस किस पोषक तत्वों की कमी है और कैसे किसान अपनी मिट्टी की कमियों को दूर कर ज़्यादा से ज़्यादा फसल उगा सकता है। आंदोलन से उपजी पार्टी झामुमो के 50 साल। Jharkhand मुक्ति मोर्चा अपने स्थापना के 50 साल को पूरा करने जा रहा है। बता दें, जल जंगल जमीन के आंदोलन वाले गर्भ से निकली पार्टी ने अपने 50 सालों में कई बड़े उतार चढ़ाव देखे हैं। 4 फरवरी 2023 को Jharkhand मुक्ति मोर्चा अपनी स्थापना की 50वीं सालगिरह मनाने जा रहा है। 4 फरवरी उन्नीस सौ तिहत्तर को झामुमो की स्थापना हुई थी। तीन लोगों ने मिलकर Jharkhand मुक्ति मोर्चा की स्थापना की थी। आज उसमें से शिबू सोरेन ही जिंदा हैं, जो उस समय Jharkhand मुक्ति मोर्चा के संस्थापक महासचिव थे। बता दें, Jharkhand मुक्ति मोर्चा का गठन 4 फरवरी उन्नीस सौ तिहत्तर को हुआ। Jharkhand मुक्ति मोर्चा के गठन के समय शिबू सोरेन की उम्र 28 साल की थी। उन्नीस सौ तिहत्तर से लेकर आज तक Jharkhand मुक्ति मोर्चा ने राजनीतिक तौर पर अपना विकास किया है। केंद्रीय गृह मंत्री का Jharkhand दौरा, कड़ी सुरक्षा के बीच रिहर्सल। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के Jharkhand दौरे को लेकर सुरक्षा के कड़े इंतजाम किए जा रहे हैं। गुरुवार को Ranchi एयरपोर्ट से होटल तक रिहर्सल किया गया। 6 जनवरी को केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह Jharkhand दौरे पर आ रहे हैं। शुक्रवार की शाम गृह मंत्री Ranchi एयरपोर्ट पर पहुंचेंगे। अमित शाह का Ranchi में ही रात्रि विश्राम का कार्यक्रम है। Ranchi में Jharkhand बीजेपी नेताओं के साथ मुलाकात करेंगे। इस दौरान राज्य की राजनीति पर चर्चा होने की संभावना है। इसके बाद वे फिर 7 जनवरी को Jharkhand के चाईबासा जिले में होने वाले कार्यक्रम में भाग लेंगे। केंद्रीय गृह मंत्री के आगमन को लेकर गुरुवार की शाम Ranchi एयरपोर्ट से लेकर होटल रेडिसन ब्लू तक कारकेट रिहर्सल किया गया। रामगढ़ उपचुनाव की तैयारी अंतिम चरण में। रामगढ़ सीट पर उपचुनाव मार्च में होने की संभावना है। भारत निर्वाचन आयोग के द्वारा हरी झंडी मिलने के बाद 6 जनवरी को मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के रवि कुमार रामगढ़ में चुनावी तैयारी का जायजा लेने जाएंगे। बता दें, कांग्रेस विधायक ममता देवी की सदस्यता समाप्त होने के बाद रामगढ़ सीट पर उपचुनाव जल्द होंगे। भारत निर्वाचन आयोग से हरी झंडी मिलने के बाद मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के रवि कुमार को रामगढ़ में जिला निर्वाचन पदाधिकारी एवं उप निर्वाचन पदाधिकारी के साथ बैठक कर चुनाव तैयारियों का जायजा लेंगे।
फर्जी राशन कार्डधारियों पर चलेगा 420 का मुकदमा। फर्जी राशन कार्डधारियों को लेकर सरकार एक्शन में है। ऐसे कार्ड धारकों के खिलाफ धारा 420 का मुकदमा किया जाएगा। राज्य की राजधानी Ranchi से इस मुहिम की शुरुआत हो रही है। जिला आपूर्ति अधिकारी ने इसे लेकर प्रखंडों को निर्देश जारी कर दिया है। राज्य में फर्जी रूप से राशन कार्ड बनाकर गरीबों का सरकारी राशन खाने वाले लाभुकों पर सरकार धारा 420 के तहत मुकदमा दर्ज कराएगी। इसकी शुरुआत राजधानी Ranchi से होगी, जिसको लेकर Ranchi उपायुक्त राहुल कुमार सिन्हा ने पिछले दिनों बैठक कर जिला आपूर्ति पदाधिकारी को आदेश दिया है। बता दें, Ranchi डीसी द्वारा मिले आदेश के बाद जिला आपूर्ति पदाधिकारी अल्बर्ट बिलगुल ने इस दिशा में कदम उठाते हुए सभी प्रखंडों को प्रारंभिक चरण में पाँच पाँच ऐसे फर्जी राशन कार्डधारियों को चिन्हित कर कार्रवाई सुनिश्चित करने को कहा है। Jharkhand की मेधा श्रीवास्तव को मिला इंटरनेशनल एजुकेशन अवार्ड 2022। Ranchi के रहने वाली मेधा श्रीवास्तव को इंटरनेशनल एजुकेशन अवार्ड 2022 मिला है। उन्हें उनकी लेखनी के लिए यह अवार्ड मिला है। मेघा समाज के ज्वलंत और महिला उत्थान पर विशेष रूप से लिखती है। यह अवार्ड उन्होंने अपने परिवार वालों को समर्पित किया। कहते हैं कि यदि जुनून और जज्बा हो तो इंसान किसी भी सपनों को पूरा कर सकता है। कुछ ऐसा ही कर दिखाया है। Ranchi के धुरवा की रहने वाली मेधा श्रीवास्तव ने 28 बरस की मेधा श्रीवास्तव Ranchi के एक बैंक में काम भी करती है और उन्होंने अपनी लेखनी के दम पर इंटरनेशनल एजुकेशन अवार्ड 2022 का खिताब जीत लिया है। Ranchi सदर अस्पताल में महंगा हुआ इलाज। Ranchi सदर अस्पताल में registration fee, double bed charge और सिंगल रूम चार्ज में बढ़ोतरी कर दी गई है, जिसे लेकर मरीज परेशान हैं। उनकी शिकायत है कि फीस में बढ़ोतरी हो रही है, लेकिन व्यवस्था अच्छी नहीं है। इसके अलावा अलग अलग जांच के चार्ज को लेकर भी मरीज परेशान रहते हैं। बता दें, देश की राजधानी दिल्ली में जहां सरकारी अस्पतालों में इलाज और जांच की निःशुल्क सरकारी सुविधा है, वहीं Jharkhand की राजधानी Ranchi के सदर अस्पताल में इलाज महंगा हो गया है। आज से ओपीडी मरीजों को लगने वाले निबंधन शुल्क में 100 प्रतिशत की वृद्धि कर दी गई है। विज्ञान लैब के संचालन के लिए शिक्षकों को उदयपुर में मिलेगी ट्रेनिंग। सरकारी मध्य विद्यालयों में विज्ञान, प्रौद्योगिकी, इंजीनियरिंग और गणित पहल के तहत मोबाइल इनोवेटर लैब की सुविधा बहाल कर दी जा रही है। इसके बेहतर संचालन के लिए अब शिक्षकों को प्रशिक्षण दिया जाएगा। Ranchi और गुमला के अड़तीस शिक्षकों को पहले चरण के प्रशिक्षण के लिए चुना गया है। इन्हें उदयपुर में चार दिवसीय प्रशिक्षण 10 जनवरी से दिया जाएगा। Jharkhand शिक्षा परियोजना परिषद की पहल पर केयर इंडिया संस्था के सहयोग से शिक्षकों का प्रशिक्षण कार्यक्रम तय कर दिया गया है। स्वास्थ्य मंत्री के आश्वासन के बाद होमगार्ड का हड़ताल समाप्त। बकाया वेतन की मांग व होमगार्ड की बहाली के विरोध में हड़ताल पर गए रिम्स के सुरक्षा कर्मी की हड़ताल गुरुवार को समाप्त हो गई। सभी कर्मी रात करीब 10 बजे काम पर लौट आए। स्वास्थ्य मंत्री की ओर मामला आगामी कैबिनेट में उठाने का आश्वासन देने के बाद सुरक्षा कर्मियों ने हड़ताल समाप्त की है। हालांकि दिन भर हड़ताल के कारण एमआरआई, सीटी स्कैन कराने वाले मरीज सर्वाधिक परेशान होते रहे, जिन्हें एक से दूसरी जगह जाना पड़ता है। इमरजेंसी में भी आने वाले मरीज परिजन परेशान होते रहे। न्यायिक कार्य से अलग रहने वाले अधिवक्ता पर पीड़क कार्रवाई नहीं करने का अनुरोध। Jharkhand सरकार द्वारा न्यायिक शुल्क में अप्रत्याशित वृद्धि के विरोध में Jharkhand स्टेट बार काउंसिल के आदेश पर Ranchi जिला बार एसोसिएशन के अधिवक्ता 6 एवं 7 जनवरी को विरोध जताते हुए अपने आप को न्यायिक कार्य से अलग रखेंगे। इसकी जानकारी प्रधान न्यायुक्त को देते हुए बार एसोसिएशन के महासचिव संजय कुमार द्विवेदी ने अनुरोध किया है कि किसी भी न्यायिक मामले में अधिवक्ता उपस्थित नहीं होते हैं तो उसमें किसी प्रकार की पीड़क कार्रवाई पास नहीं की जाए। मालूम हो कि अधिवक्ता के कार्य बहिष्कार के कारण दो दिनों तक कई महत्वपूर्ण समेत तीन हजार से अधिक मामलों की सुनवाई प्रभावित रहेगी। 22 फरवरी से 3 मार्च तक मोराबादी में लगेगा पर्यावरण मेला। Ranchi के मोराबादी मैदान में 22 फरवरी से 3 मार्च तक पर्यावरण मेला लगेगा। युगांतर भारती और नेचर फाउंडेशन के संयुक्त तत्वाधान में आयोजन होगा। इसमें विभिन्न संस्थाओं की ओर से स्टॉलों के माध्यम से प्रदूषण नियंत्रण, जैव विविधता संरक्षण, पर्यावरण अर्थशास्त्र, पर्यावरण हितैषी कृषि, क्लीन एवं ग्रीन ऊर्जा तथा परि अनुकूल भोज्य पदार्थ आदि के क्षेत्र में किए गए प्रयासों तथा उसके प्रतिफल को दिखाया जाएगा। गुरुवार को निर्दलीय विधायक सरजू राय एवं मेला कार्यकारिणी समिति के सदस्यों द्वारा पर्यावरण मेला से संबंधित ब्रोशर का विमोचन किया गया। सातवीं से दसवीं जेपीएससी परीक्षा की हो सीबीआई जांच। सातवीं से दसवीं जेपीएससी संयुक्त सिविल सेवा परीक्षा का कट ऑफ मार्क्स जारी होने के साथ ही इस पर विवाद शुरू हो गया। विपक्षी दलों के साथ साथ अभ्यर्थियों ने भी मोर्चा खोलते हुए पूरे मामले की सीबीआई जांच कराने की मांग की। Jharkhand स्टेट स्टूडेंट के देवेंद्र नाथ महतो ने कहा है कि अभ्यर्थियों के आंदोलन और कोर्ट के निर्देश का परिणाम है कि Jharkhand लोक सेवा आयोग ने रिजल्ट के आठ माह बाद मार्कशीट व कट ऑफ मार्क्स जारी किया, लेकिन पूरे परिणाम में गड़बड़ी की बड़ी आशंका दिख रही है। उन्होंने कहा है कि सातवीं से दसवीं जेपीएससी में भी पहली और दूसरी जेपीएससी की तरह सफल अभ्यर्थियों को भाषा पेपर में नब्बे फीसदी अंक और सामान्य अध्ययन के किसी न किसी विषय में 200 में 150 अंक दिए गए। 10 से 25 फरवरी तक खिलाई जाएगी फाइलेरिया रोधी दवा। राज्य के 17 जिलों में 10 से 25 फरवरी तक मास ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन कार्यक्रम चलाया जाएगा। कार्यक्रम के सफल संचालन को लेकर एनएचएम मुख्यालय नामकुम में गुरुवार को संबंधित जिलों के वेक्टर बोर्न डिजीज पदाधिकारी, सलाहकार, कार्यक्रम समन्वयक एवं एफएलए प्रतियोगी को प्रशिक्षण दिया गया। जिन जिलों में एमडीए का आयोजन किया जाना है उनमें Ranchi, बोकारो, देवघर, धनबाद, गुमला, रामगढ़, साहिबगंज, पाकुड़, कोडरमा, गिरिडीह, हजारीबाग, खूंटी, गढ़वा, लोहरदगा, सिमडेगा, पूर्वी सिंहभूम और पश्चिमी सिंहभूम शामिल हैं। राज्य कार्यक्रम पदाधिकारी vector borne disease doctor Anil Kumar ने कहा है कि 10 से 25 फरवरी 2023 तक फाइलेरिया रोधी दवा की एकल खुराक दवा प्रशासन अपने सामने ही लोगों को खिलाना सुनिश्चित करेंगे।
स्कूली बच्चों को साइकिल नहीं मिलने का मामला पहुंचा राजभवन। Jharkhand सरकार के कल्याण विभाग द्वारा स्कूली बच्चों को साइकिल नहीं दिए जाने का मामला राजभवन पहुंचा है। बता दें, राज्यपाल रमेश बैस ने कल्याण विभाग के अधिकारियों से कहा है कि राज्य में साइकिल वितरण योजना प्रभावी नहीं है। यहाँ के छात्र छात्राएं साइकिल से वंचित हैं। दो माह बाद उनकी परीक्षा होने वाली है। इन योजनाओं के बेहतर क्रियान्वयन नहीं होने से राज्य में ड्रॉप आउट की समस्याएं बढ़ती है। राज्य के छात्र छात्राओं को साइकिल शीघ्र सुलभ हो, इस दिशा में विभाग शीघ्र कार्रवाई करे। धन्यवाद। दिन भर की खबर शाम साढ़े पाँच बजे देखना ना भूले। साथ ही साथ आप वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना भी ना भूले। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.